हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब काफ़ी अच्छे होंगे। तो गाइज़ अभी जो है ना शाम का टाइम हो गया है और मैं जो है यहाँ पर बना रही हूँ अपनी मलाई से घी। तो मैं ये जो घी बनाती हूँ ना वो ब्लेंडर से बनाती हूँ और गर्मियों में ना घी बहुत जल्दी निकल कर आ जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता, सिर्फ जो है चार से पाँच मिनट ही लगते हैं घी को बनने में। तो देखिए यहाँ पर मेरा जो घी है वो बनकर रेडी हो गया है। तो मैंने उसे गैस पर रख दिया है गर्म होने के लिए। जब तक वो गर्म हो रहा है मैं जो अपने छुटुर पुटुर से काम होते हैं, जैसे जो दोपहर के धुले हुए बर्तन वगैरह होते हैं, उन सबको उनके प्लेस पर लगा दूँगी। और आज जो है ना मुझे थोड़ी सी वेजिटेबल और फ्रूट्स की शॉपिंग भी करनी थी, तो उसके लिए भी मुझे जाना है। तो मैं अभी बस यहाँ पर सारे यूटेंसिल वगैरह लगा रही हूँ। साथ ही साथ देखिए जो मेरा घी है वो भी मेल्ट होता जा रहा है। तो जब मैं बाहर जाऊँगी तो इसे बंद करके जाऊँगी, क्योंकि फिर जो है ना ये ज़्यादा तेज़ भी हो सकता है, लग सकता है, ख़राब हो सकता है। तो इसलिए मैं जाने से पहले जो है ना इसे ऑफ़ कर दूँगी, आने के बाद इसे दोबारा से जो है गैस चला दूँगी। तो अभी जो है ना घी को बंद कर कर मैं आ गई हूँ बाहर। और गर्मी इतनी ज़्यादा है ना आजकल, तो इवनिंग में ही जो है बाहर निकला जाता है। बाहर निकलने पर जो है इतना ज़्यादा पसीना आ रहा है ना, मतलब बिना आप फ़ैन के तो आप बैठ ही नहीं सकते हैं, गर्मी ने इतनी हद की हुई है। तो अभी बस बाहर जा रही हूँ, तो यहाँ पर जो है ना थोड़ी सी ग्रीनरी दिखाई दे रही थी सोसाइटी के बाहर, तो मैंने थोड़ी सी कैप्चर कर ली, जिसे देखकर जो है ना काफ़ी अच्छी जो है वाइब्स आती हैं ग्रीनरी को देखकर। तो यहाँ पर मैं जो है वेजिटेबल्स फ्रूट्स लेकर आ गई हूँ, वाटरमेलन लाई हूँ, बनाना, छोटी मोटी जो है सब्जियाँ। और इन दिनों तो जो है फलों का राजा जो आम होता है वो तो जो है घर में सबके आता ही है। तो यहाँ पर बस सारी सब्जियों को मैं निकाल कर रख रही हूँ, क्योंकि मुझे इन्हें वॉश करके रखना है। तो इन्हें बस जो है ना मैं निकाल कर रख दूँगी। और अभी मुझे ध्यान आया कि मेरी जो किचन वाली बालकनी है ना उसमें एक प्लांट रखा होता है जिसे कि मैं पानी देना भूल जाती हूँ। तो अभी मुझे याद आया, तो मैंने सोचा कि अभी जब याद है ना तो पानी दे ही देती हूँ, नहीं तो मैं फिर से भूल जाऊँगी। और उसके बाद मैं आ गई हूँ यहाँ पर वेजिटेबल्स और फ्रूट्स को वॉश करने के लिए। तो जो आम थे ना वो जो वैसे होते हैं कार्बेट लगाकर पकाए जाते हैं ना वो थे, तो इसलिए मैंने उन्हें थोड़ी देर जो है ना पानी में डुबो कर रख दिया है, जिससे कि उनकी जो तासीर है थोड़ी वो सही हो जाए। और अभी बस जो मेरा वॉलेट में लेकर गई थी उसे मैंने थोड़ा सा सैनिटाइज़ करके जो है उसके प्लेस पर रख दी हूँ, रख दूँगी। तो कोरोना ने ना ये सारी चीज़ें काफ़ी हमें सिखा दी हैं, चीज़ों को सैनिटाइज़ करना, फ्रूट्स वेजिटेबल जब भी घर में आए उन्हें वॉश करना। तो कोरोना से ये चीज़ें जो है ना सबकी लाइफ में जो है ना आ, ए, क्या कहते हैं कि काफ़ी अच्छे से सबने जो है ना ये सारी हैबिट अपना ली है। अब ना ऐसी आदत हो गई है कि बिना वेजिटेबल या फ्रूट्स को वॉश करे जो है फ्रिज में रखने का मन ही नहीं होता है। तो चलिए सब्ज़ी वगैरह तो वॉश हो गई हैं। अब मैं यहाँ पर आ गई हूँ शाम की दिया बाती करने। और शाम की जो दिया बाती मेरे घर में होती है वो मेनली मेनली क्या मतलब मोस्टली मैं ही करती हूँ। मॉर्निंग में जो होती है वो मेरे हस्बैंड करते हैं, क्योंकि मुझसे पहले वो शावर ले लेते हैं तो वही दिया बाती कर देते हैं। और अभी आ गई हूँ मैं किचन में। आज बनने वाली है शिमला मिर्च की सब्ज़ी और इस सब्ज़ी की रेसिपी जो है ना मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी। I hope आप में से किसी ने ये खाई होगी, अगर नहीं खाई है तो एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, काफ़ी टेस्टी सब्ज़ी बनती है। और शिमला मिर्च की जो ये सब्ज़ी है ना वो मैं बिना आलू के बनाने वाली हूँ। तो इसके लिए आपको चाहिए एक टमाटर और थोड़ी सी प्याज, एक या दो प्याज बड़ी। और यहाँ पर मैंने तीन शिमला मिर्च ली हैं, क्योंकि हम खाने वाले सिर्फ दो ही पर्सन हैं, मैं और मेरा बेटा। तो आप अपनी फैमिली के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर शिमला मिर्च ले सकते हैं। अब जो है ना मैं शिमला मिर्च को यहाँ पर बारीक बारीक स्लाइसेस में काट लूँगी। तो ये जो सब्ज़ी है ना ये मैंने अपनी दीदी से सीखी थी। उन्होंने एक बार मैं उनके घर गई थी तो उन्होंने बनाकर मुझे खिलाई थी, काफ़ी टेस्टी लगी थी। और तब से मैं भी जो है ना शिमला मिर्च की सब्ज़ी इसी तरह से बनाती हूँ। नहीं तो जो ना मुझे शिमला मिर्च की सब्ज़ी बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती थी, लेकिन इस तरह से बनाती हूँ ना तो सभी जिसने भी मतलब खाई है सबको काफ़ी पसंद आती है। तो आप भी जो है ट्राई ज़रूर कीजिए। यहाँ पर टमाटर कट कर लिए हैं, लंबी लंबी स्लाइस में अनियन कट कर ली है और बारीक बारीक स्लाइस में मैंने शिमला मिर्च भी कट कर लिया है। साथ ही साथ जो घी बंद करके गई थी देखिए वो भी मैंने आकर जो है गैस ऑन कर दी थी, तो वो भी यहाँ पर रेडी होने वाला है। साथ ही साथ अब दूसरे जो है गैस पर मैंने रख दी है अपनी सब्ज़ी बनने के लिए जो है पैन। तो पैन में डाला है मैंने मस्टर्ड ऑयल। आप चाहें तो आप इसे रिफाइंड में भी बना सकते हैं, बट मेरे घर में सारी जो सब्ज़ी होती है ना वो मस्टर्ड ऑयल में ही बनती है। और कुछ सब्जियाँ होती है ना जो सिर्फ मस्टर्ड ऑयल में ही अच्छी लगती है, तो उनमें से एक ये सब्ज़ी भी है जो मस्टर्ड ऑयल में ही अच्छी लगती है। तो यहाँ पर मैंने डाला है जीरा। जीरा जो है भुन चुका है तो मैंने थोड़ा सा हींग डाल दिया है। उसके बाद मैंने जो स्लाइस करके अनियन कट की थी वो यहाँ पर डाल दी है। तो आपको जो ना इस सब्ज़ी में जो अनियन है उसे ज़्यादा जो है फ्राई नहीं करना है, हल्का गुलाबी होने देना है। उसके बाद जो है ना मैं इसमें डाल दूँगी बेसिक मसाले जैसे हल्दी और कश्मीरी मिर्च पाउडर। इसमें कश्मीरी मिर्च पाउडर ज़रूर डालिएगा क्योंकि उससे जो है ना सब्ज़ी का कलर काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है। तो मैं अपनी सब्जियों में सिर्फ कश्मीरी मिर्च पाउडर ही डालती हूँ, तेज़ वाली जो मिर्च होती है वो नहीं।
उसके बाद मैंने धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला भी यहाँ पर ऐड कर दिया है। इन सब मसालों को जो है ना अच्छे से यहाँ पर मैं फ्राई कर लूँगी। और आपको ध्यान रखना है कि जो गैस की, गैस है ना वो बिल्कुल स्लो होनी चाहिए, नहीं तो आपके मसाले जो है जल सकते हैं। तो मसाले यहाँ पर भुन चुके हैं। अब मैंने डाल दिया है इसमें टमाटर। टमाटर को भी जो है सॉफ्ट होने तक यहाँ पर जो है फ्राई करूँगी। सॉफ्ट होने के लिए मैं थोड़ा सा जो है यहाँ पर नमक ऐड कर दूँगी, तो उससे जो है टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। और टमाटर के जो है सॉफ्ट होते ही मैं इसमें डाल दूँगी कट की हुई सारी शिमला मिर्च। तो अगर आपके घर में भी जो है ना कोई शिमला मिर्च खाना पसंद नहीं करता है तो आप एक बार इस तरह से ज़रूर बनाकर देखिएगा। I am sure कि आपके घर में सबको ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। तो बस यहाँ पर अब मैंने जो है ना इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है और यहाँ पर ना मैं थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर दूँगी और ढककर पकने के लिए छोड़ दूँगी। तो जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि गर्मी इतनी ज़्यादा है ना कि खाना बनाते बनाते ही ना पसीने छूटने लगते हैं, तो ख़ुद को जो है ना हाइड्रेट रखना काफ़ी ज़रूरी है। तो मैं ना टाइम टू टाइम जो है पानी पीती रहती हूँ। तो अभी बस सब्ज़ी मैं रख कर आई थी और यहाँ पर मैं जो है एक गिलास पानी पी रही हूँ। साथ ही साथ जिससे मेरा सुबह का काम ना बढ़े और मेरी किचन जो है ना मैसी भी ना दिखाई दे, तो मैंने जो ब्लेंडर यूज़ किया था घी निकालने में, उसे मैं जो है उसके प्लेस पर रख दूँगी। तो इससे जो है ना सुबह का मेरा काम थोड़ा सा हल्का हो जाएगा। और अब जो है ना मैं आपको दिखाती हूँ मेरी सब्ज़ी। तो ये सब्ज़ी ना बनने में बहुत कम टाइम लगता है, पाँच से दस मिनट में ही ना ये बनकर रेडी हो जाती है। तो देखिए कितना सुंदर जो है कलर आया है और ये देखने में काफ़ी जो है टेस्टी लग रही है और खाने में भी काफ़ी टेस्टी थी। इसे पराठे के साथ, रोटी के साथ, आप जिस चीज़ के साथ खाना चाहें खा सकते हैं। और साथ में अगर रायता वगैरह या दही हो तो फिर तो सोने पर सुहागा हो जाएगा। तो डिनर वगैरह सब हो चुका है। अब आ गई है किचन को क्लीन करने का नंबर। तो रात में किची जो किचन है ना उसे तो क्लीन करके सोना ही होता है, नहीं तो किचन में कॉकरोच वगैरह पता नहीं क्या क्या आ जाते हैं। तो अभी मैं बस यहाँ पर गैस स्टोव को अच्छे से क्लीन कर लूँगी और उसके बाद जो है ना मैं आपसे सीधा मिलूँगी नेक्स्ट मॉर्निंग। तो जी हो गई है सुबह और सुबह सुबह जो है ना सारे घर के खिड़की दरवाजे खोलने तो बनते हैं, क्योंकि रात में ना पूरे घर में इतनी घुटन घुटन सी होने लगी है गर्मी की वजह से कि सुबह उठते हैं ना तो मतलब अजीब सा होने लगता है। तो इसलिए मैं सुबह उठते ही सारे खिड़की दरवाजे खोल देती हूँ, जिससे जो है ना एयर जो है ना अच्छे से आर पार हो जाए और घर में जो है ना अच्छा सा जो है एक एटमॉस्फेयर हो जाए। तो अभी जो है खिड़की दरवाजे खोल दिए हैं और सुबह का मैं ले रही हूँ यहाँ पर एक ग्लास गर्म पानी। उसको पीने के बाद मैं लग जाऊँगी अपने सुबह के काम में। तो यहाँ पर जो है ना मैं सबसे पहले आज लगा रही हूँ झाड़ू, क्योंकि मेरे पास थोड़ा सा टाइम था। तो यहाँ पर जो है ना पहले सोफ़े के जो कवर हैं उनको ठीक कर रही हूँ, क्योंकि अगर ये मैं इस टाइम ना ठीक करूँ ना तो फिर पूरे दिन ये ठीक नहीं हो पाते हैं, क्योंकि कोई ना कोई यहाँ पर बैठा ही रहता है। तो मैं कोशिश करती हूँ कि सुबह में ही इनको जो है ना कवर को अच्छे से झाड़ कर और इन्हें जैसे मुझे सेट वगैरह करना है ना उनको अच्छे से कवर कर दूँ। तो सारे कुशन वगैरह भी अच्छे से झाड़ वाड़ कर मैंने जो है यहाँ पर अच्छे से लगा दिए हैं। और जब मैं झाड़ू लगाई थी तो मैंने देखा ये जो प्लांट रखा है ना मेरा, इसमें कुछ लीफ जो है ना ड्राई हो गई थी, तो इनको भी जो है ना मैं टाइम टू टाइम कट करती रहती हूँ। नहीं तो जो प्लांट की जो सुंदरता होती है ना वो जो है ना एक तरह से अच्छी नहीं लगती है, तो इसलिए ड्राई लीव्स को जो है ना मैं कट करती रहती हूँ। तो जो सुबह की जो मतलब मुझे आज झाड़ू लगानी थी वो मैंने पूरे घर में अच्छे से लगा ली है। और उसके बाद मैं आ गई हूँ प्लांट में पानी देने के लिए। तो ये प्लांट देखिए मैंने अभी कुछ दिन पहले लगाया था और इसमें जो है ना नई लीव्स आना शुरू हो गई हैं। तो जब नई लीफ आती है ना किसी भी प्लांट में तो काफ़ी ज़्यादा खुशी होती है। और अभी जो है ना बस सारे प्लांट्स में तो पानी वगैरह दे दिया है और ये मेरा जो है एलोवेरा अंदर रखा रहता है तो ये भी काफ़ी अच्छे से चल रहा है, इसको भी थोड़ा सा पानी दूंगी मैं। और उसके बाद जो है ना मेरा काम होता है कपड़े लगाना। तो यहाँ पर आज मैं जो है आ, कुछ कपड़े थे जो कि मतलब लाइट कलर के थे वो सब यहाँ पर लगाऊंगी। तो जब तक मैं किचन के जो और काम करूँगी ना तो मेरे जो कपड़े हैं ना वो सारे वॉश हो जाएंगे। तो उसके बाद जो है ना मैंने जो है धूप में डालने चल जाऊँगी, तो ये आधा पौन घंटा में जो है सूख जाएंगे। तो कपड़े लगा कर आ गई हूँ किचन में। रात में जो है ना अपना किचन का जो टॉवल होता है वो बदलना भूल गई थी, तो अभी सुबह में उसे चेंज कर रही हूँ। तो अब उसके बाद मैं यहाँ पर जो है अपने जो रात में बादाम भिगो कर रखे थे वो मैं छीलूँगी और उन्हें खाऊँगी। तो सुबह सुबह ना खाली पेट काम करने का मन नहीं करता है, इसलिए मैं बादाम वगैरह जो है भिगो कर रख देती हूँ। उससे पहले मुझे याद, मैंने देखा कि सामने ही जो रात में फ्रूट्स वगैरह वॉश किए थे ना, तो रात में तो वो सारे गीले थे, तो उनको जो है फ्रिज में मैं नहीं रख पाई थी। तो सुबह सोचा कि चलो सबसे पहले यही काम कर देती हूँ, तो सारे फ्रूट्स वेजिटेबल को जो है बस बास्केट में अरेंज करके फ्रिज में रख दूँगी।
और केला को मैं फ्रिज में नहीं रखती हूँ क्योंकि फिर अजीब सी स्मेल आती है ना फ्रिज में, तो केले को मैंने अलग बास्केट में रख दिया है। और उसके बाद बस यहाँ पर बादाम वगैरह को छील लूँगी, इन्हें खाऊँगी और उसके बाद मैं करूँगी अपने नाश्ते की तैयारी। तो आज का जो नाश्ता है ना वो बहुत ही सिंपल होने वाला है, क्योंकि समझ में ही नहीं आ रहा था मुझे कि आज क्या बनाऊँ। अगर आपके साथ भी ऐसा ही होता है तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। तो बस मैंने आज क्या किया, आटे में मैंने डाली है थोड़ी सी कसूरी मेथी, अजवाइन और थोड़ा सा नमक, और इसका आटा लगाकर मैं बना रही हूँ यहाँ पर पराठे। तो मेरे घर में पराठे जो है ना दही के साथ खाने पसंद किए जाते हैं, तो बस यहाँ पर मैं पराठे बना रही हूँ। और ये कसूरी मेथी वाले पराठे ना काफ़ी अच्छे लगते हैं क्योंकि नमक और अजवाइन डली होती है ना, तो थोड़ा सा आटा सॉफ्ट हो जाता है। तो यहाँ पर मैं बस पराठे बनाकर रेडी कर लूँगी। और मुझे जो है ना ट्रायंगल शेप के पराठे काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं क्योंकि थोड़े से ना सॉफ्ट हो जाते हैं ट्रायंगल शेप के पराठे। तो जी किचन वगैरह का सारा काम हो चुका है, किचन क्लीन हो चुकी है। अब नंबर आता है बेड को जो है अच्छे से बेडशीट बिछाने का, क्योंकि डुग्गू जो है सबसे लास्ट में उठा था, मैं कई बार पहले भी बता चुकी हूँ। तो अभी यहाँ पर बस इस रूम की जो है ना बेडशीट रह गई थी ठीक करनी, तो मैं अभी बस वही ठीक कर रही हूँ। और झाड़ू वगैरह तो जो है सारे घर में मैंने पहले ही लगा ली थी, तो अब मुझे जो है ना सिर्फ मोपिंग वगैरह करनी थी। तो जब मैं बेडशीट ठीक करना आई तो उसके साथ ही साथ मैं यहाँ पर जो है डस्टिंग भी करती चलूँगी, तो उससे जो है ना मेरा थोड़ा सा टाइम भी सेव होता रहेगा। तो यहाँ पर बेडशीट ठीक हो गई है और अब जो है ना मैं डस्टिंग कर रही हूँ पूरे रूम की। बेड वगैरह पर जो है कपड़ा लगा रही हूँ क्योंकि धूल काफ़ी ज़्यादा आती है यहाँ पर। और उसके साथ ही साथ ना आज मैं कैबिनेट जो बनी हुई है कबर्ड मेरे रूम में, उनको भी क्लीन करूँगी क्योंकि टाइम टू टाइम इन्हें क्लीन करना भी काफ़ी ज़रूरी हो जाता है, हाथ लगते ही रहते हैं। तो इसे भी क्लीन कर लूँगी। और जो मेरे बेटे वाली साइड है उसे मैं अंदर से भी क्लीन करूँगी क्योंकि उसे कुछ दिन पहले ही मैंने जो है ठीक किया था। तो मतलब बंद कैबिनेट में भी ना बहुत ज़्यादा धूल आती है यहाँ, तो मैं जो है टाइम टू टाइम इस तरह से कैबिनेट खोल खोल कर अंदर से भी जो है इन पर कपड़ा लगाती रहती हूँ। तो इस तरह से जो है ना इतनी गर्मी में भी ना मैं अपने घर को, अपने किचन को मैनेज करती हूँ। तो गर्मियाँ तो और सर्दियाँ तो चलती ही रहती है, बट हम housewife का जो काम है ना वो कभी ख़त्म नहीं होता है। तो मैं तो जो है ना इसी तरह से अपने घर को मैनेज करती हूँ। I hope आपको ये जो व्लॉग है ना वो पसंद आया होगा। गाइस पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.